क्या हिजबुल्लाह चीफ की मौत का असर भारत से लेकर पाकिस्तान में भी होना चाहिए या हो रहा है? क्या हिजबुल्लाह चीफ की मौत के बाद से चारों तरफ विरोध हो रहा है इजराइल का? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। जब से लेबनान के बेरूत में हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर इजराइल ने मिसाइल दागी हैं, उसके बाद देखा गया कि जो हिजबुल्लाह के चीफ हैं उनकी बेटी जैनब और Nasrallah की मौत के बाद से अब भारत से लेकर पाकिस्तान तक में विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ है। और ये विरोध कर कौन रहा है? दरअसल ये विरोध कर रहा है शिया समुदाय। जी हाँ, मुस्लिम समाज में शिया समुदाय इस बात का विरोध कर रहा है, जहां पर हिजबुल्लाह की मौत के बाद से लगातार हालांकि कुछ बैठकें हो रही हैं और ये माना जा रहा है कि इसका बदला लेने के लिए ईरान ने प्रमुख बैठकें बुलाई हैं और अपने सबसे मजबूत ताकतवर जो सैनिक हैं उनको तैयार किया जा रहा है ताकि इजराइल पर हमला किया जा सके। फिलहाल हम बात कर रहे हैं प्रदर्शन की। लगातार मौत के बाद से प्रदर्शन किया जा रहा है और जिस तरीके से ये खबरें सामने आई हैं उसके बाद से अलग-अलग तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे। एक तरफ जहां भारत देश में उत्तर प्रदेश के Lucknow में बड़ी संख्या में देर रात शिया समुदाय के लोग इकट्ठा हुए हैं और उन्होंने बहुत नारे भी लगाए हैं, नारेबाजी की है और जिस तरीके से इजराइल ने हमला किया, इजराइल को लेकर विरोध प्रदर्शन जताया गया है। यहाँ तक कि जो प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उनका पोस्टर भी जलाया गया है। दूसरी तरफ शिया समुदाय में इतना ज़्यादा आक्रोश देखने को मिल रहा है कि इसको लेकर आने वाले तीन दिन तक इसका विरोध प्रदर्शन किया जाना है। मातम में तब्दील हो चुका है पूरा समाज और इस वक्त देखा ये जा रहा है कि हिज, हिजबुल्लाह चीफ जो हैं हसन नर्स Nasrallah, इनकी मौत एक बहुत बड़े समुदाय को प्रभावित करती हुई नजर आ रही है। अब देखिए, प्रदर्शनकारियों ने अपने घरों पर काले झंडे लगाए हैं और प्रधानमंत्री, इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के पोस्टर जलाए हैं, साथ ही नारेबाजी की है। मजलिस पढ़कर Nasrallah की मौत पर मातम मनाया गया। शिया समुदाय के लोगों ने तीन दिन तक शोक मनाने का ऐलान किया है। तो वहीं सुल्तानपुर में भी ऐसी ही कुछ तस्वीरें सामने आ रही हैं, जो कि एक बहुत बड़ा समुदाय यहाँ पर रहता है। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर की हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर भी शिया समुदाय के लोगों ने प्रदर्शन किया है। hassan nasrallah जिंदाबाद के नारे लगाए गए, साथ ही America को लेकर भी नारे लगाए गए हैं और ये तमाम नारों के बीच में ये भी कहा जा रहा है कि आग लगा दो ऐसे देश को जिन्होंने Nasrallah की मौत पर साथ दिया है, मारने पर, मारने को लेकर साथ दिया है। देखिए, जो तस्वीरें भारत देश से सामने आ रही हैं, यहाँ पर पुलिस प्रशासन के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती रहा है ताकि ऐसा कोई भी हिंसक झड़प ना हो, ऐसी कोई घटना ना हो जिससे लोगों की जान चली जाए। दूसरी तरफ भारत देश की स्थिति तो हम देख ही रहे हैं, क्योंकि पुलिस प्रशासन बहुत सख्त है तो काबू करने की कोशिश कर ही रहा है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान में पूरा पाकिस्तान शोक की लहर में डूबा हुआ है। देखा यह भी जा रहा है कि जो बड़े बड़े संगठन हैं वो भी इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं और इजराइल के लगातार हमले जो हो रहे हैं, क्योंकि जब बेरूत में हमला हुआ था और जब ये जानकारी कंफर्म हो गई थी कि हसन नसरल्लाह की मौत हो चुकी है, उनकी बेटी की मौत हो चुकी है, उसके बावजूद लगातार मिसाइलें दागी गई हैं और इजराइल की तरफ से ये बोला जा रहा था कि ये हमला इसलिए किया जा रहा है ताकि हिजबुल्लाह संगठन का एक भी व्यक्ति ना बचे। इसका कारण यह है कि अगर कोई भी बचता है तो वो बहुत ही आसानी से बहुत कम समय में एक बार फिर से हिजबुल्लाह संगठन को खड़ा कर देगा और ये इजराइल के लिए आने वाले समय में बहुत घातक हो सकता है। और यही कारण है कि वहां पर लगातार मिसाइलें दागी गई हैं। यहाँ तक कि जब बैठक बुलाई गई ईरान की तरफ से और इस बैठक के दौरान ये कहा जा रहा है कि इसका ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा, यानी कि एक बार फिर एक बड़े हमले की तैयारी इस वक्त ईरान कर रहा है और अपने सबसे मजबूत जो सैनिक बल हैं उनको तैयार किया जा रहा है और रवाना कर दिया गया है। ये हमला कहाँ पर होगा, ये एक बड़ा सवाल है। हालांकि जो इजराइल है उन्होंने अपने तमाम जो इलाकों में घेराबंदी कर ली है ताकि कोई भी घुसपैठ ना कर सके या फिर किसी भी तरीके से अगर कोई मिसाइल आती है तो उनको सीमा पार करने के पहले ही ध्वस्त किया जा सके। तमाम तैयारियां की है इसराइल ने, लेकिन देखना यह है कि जो अब नुकसान या फिर जिस तरीके से एक बहुत बड़ा हमला हिजबुल्लाह संगठन के चलते आम लोगों पर भी हुआ है, इसका बदला ईरान किस तरीके से लेने वाला है। फिलहाल ये जो आग है ये धधक रही है और इस वक्त इसका असर भारत समेत पाकिस्तान में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि शिया समुदाय, मुस्लिम समाज का शिया समुदाय बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है। देखना यही है कि ये कब तक आग भड़कती है और पुलिस प्रशासन के लिए बहुत बड़ी चुनौती है ताकि ये लोगों को शांतिपूर्ण ये प्रदर्शन कर सके, कोई टकराव ना हो, कोई हिंसा ना हो, कोई मारपीट ना हो, उपद्रव ना हो, भगदड़ ना हो, किसी की जान ना जाए। इसलिए पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद है। उत्तर प्रदेश के Lucknow, सुल्तानपुर से लेकर तमाम जगहों पर, छोटी-छोटी जगहों पर कुछ-कुछ प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। पूरे देश के जो शिया समुदाय हैं वो इस वक्त काफ़ी दुखी हैं और मातम मना रहे हैं। फिलहाल बाकी तमाम खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए नेटवर्क 18 और जुड़े रहिए News18 के साथ। आपके इस पूरे मुद्दे को लेकर क्या राय है, जरूर अपनी राय साझा करिएगा। नमस्कार।